पूछा है कैसे मैं आपका हाथ बन सकूँ हाथ बनने का एक ही उपाय है कि आनन्द की संपता तुम्हारे हाथ लग जाए अगर आनन्द की संपता तुम्हारे हाथ लग गई तो ये बन्टने को मजबूर हो जाएगी अपने आप बटने लगेगी आप सोता हाथ बन जाएंगे आप आत्मस्त होने की अवस्था पाले आपको आनंदी की तरंग उपलब्ध हो जाए यही सबसे सक्तिशाली उपाय है मेरा हाथ बनने का आप संपदा को आत्मसाथ कर ले आपने कदम उठा ही लिया है आप इस संपदा को आत्मसाथ करने का उपाय क्या है सिविर में जो कुछ मैंने उडेला कुछ आपके हिर्दे को चुआ कुछ आपके हाथ लगा कुछ आपके भीतर बदला कुछ तरंग आई कुछ तो तरंग आई ही है तभी तो आप बार बार पहुंच जाते हैं मुझको कोचते हुए अब इस तरंग को बढ़ाते जाने का काम करना है इस तरंग को बढ़ाने का सबसे बड़ा उपाय क्या है आपको अस्तित्त का सबसे बड़ा राज बताना चाहता हूँ इस अस्तित्त में चीजें बांटने से बढ़ती वरना मर जाती इसलिए जो भी तुम्हें मिल गया है उसको ततकाल बांटना शुरू कर दो जो भी तुमारे पास है वो बांटने से बढ़ेगा यह बहुत बड़ा सीक्रेट है आप दुख देंगे दूसरे को तो आपका दुख बढ़ेगा दुनिया के कोई ताकत रोक नहीं सकती है आप सुख देंगे दूसरे को तो आपका सुख बढ़ेगा यह राज है अस्तित्तो का बांटना बढ़ाने का मार्ग है जो बांटो भी बढ़ेगा समझदार आदमी किसी को दुख नहीं देता दुनिया के सभी धर्मों ने दूसरों को सुख देने या दान देने की महिमा गई है पृत्वी पर कहीं भी कोई भी धर्म पैदा हुआ हर धर्म में कुछ चीजें कामन है उन्हें को मैं अंडरलाइंग सैंटिफिक प्रिंसिपल्स ब्याइंड डाल दे रेलिजन्स कहता हूँ दुनिया की धर्म परंपराओं में जो कुछ सार्थक है उसको मैं जीवंद करना चाहता हूँ और जो कुछ निरर्थक है वैसे उसमें 90% में रर्थक ही है कच्रा उस 90% से मैं प्रिंसिपल्स को मुक्त करना चाहता हूँ ताकि प्रिंसिपल्स पर हस्ता हुआ ड्या मुन से पैदा हो सके तो मैंने कहा जो भी आपको एक छोटी सी तरंग मिल गई है उसको अधिक से अधिक लोगों को दो उसको अधिक से अधिक लोगों को बाटोगे तो एक लाव तो उनका होगा जिनको आप उपलब धकराओगे कुछ दोगे उससे भी गहरा लाव आपको होगा उस बाटने की प्रक्रिया में आपकी संपदा थी ब्रगती से बढ़ना शुरू हो जाएगी थी ब्रगती से बढ़ने लगेगी इसलिए मैं कहता हूँ कि अब मैं चाहता हूँ साइंस डिवाइन का बेसिक कोर्स जिसमें तीन महामंत्र मात्पुर्ण है विचार शक्ति का विज्ञान, विचार शुनेता का विज्ञान, हरपला नंदित रहने का विज्ञान ये विज्ञान आप लोगों को अब तक मैंने कई बार समझाया है अब मैं चाहता हूँ कि साइंस डिवाइन का बेसिक कोर्स इन तीन महामंत्रों का विज्ञान दूसरों को उपलग डिकराने के लिए आप सब लोग मेरा हाथ बन जाएं जो भी बनने की प्यास रखता है जो भी छेस रखता है वो सब इसके मध्यज मेरा हाथ बन जाएं और यह basic course आप लोग दूसरों को बंटें मैं अब सिर्फ एडवांस कोर्स आप लोगों को सारी दुनिया को देना शुरू करूँगा चुकि कुछ तो मेरा काम आप हलका करें ताकि मैं कुछ नई नई चीजों की दिशा में आपको ले जा सकूँ अपनी पूरी समपता अपना सब कुछ आपके भीतर रुड़े सकूँ अभी तक मैं आगे की बातें नहीं कर रहा था मैं चाहता था कि आप लोग कम से कम फंडामेंटल्स तो समझ ले A, B, C, D तो समझ ले वो फंडामेंटल्स अनिवारी है और फंडामेंटल्स के लिए मैंने कहा इन तीन महामंद्रों की C, D, अवैलेबल है, उपलब्ध है इनको ले जाएं, बार-बार सुने और बार-बार सुनते सुनते आप पाएंगे एक दिन की इस प्रक्रिया में दूसरों को उपलब्ध कराने की ब्रक्रिया में जिनको उपलब्ध होगा होगा आपको पूरा-पूरा उपलब्ध हो जाएगा यह मेरा आशरवाद है झाल